संजय राउत कहते हैं कि जो शिवसेना को आँखें दिखाएगा, जो शिवसेना को परेशान करेगा, उसको 20 फुट ज़मीन में गाड़ दिया जाएगा। एक सिंगल एफआईआर दर्ज नहीं होता इस व्यक्ति पे। जब Navneet Rana घर स्थित अपने बंगलों में होती हैं तो बैरिगेट तोड़ के शिवसैनिक जाके उनके घर के आसपास में ड्रामा करते हैं, पाखंड करते हैं, हो हल्ला करते हैं, किसी भी शिवसैनिक पे एफआईआर दर्ज नहीं होता। कानून व्यवस्था हाथ में लेने का कोई एफआईआर दर्ज नहीं होता। लेकिन Navneet Rana ने सिर्फ़ यही कहा था कि हनुमान चालीसा पढ़ेंगे मातोश्री के सामने। आ, उद्धव जी, आप तो एक दिल बड़ा वाला सिंबल दिखाते और Navneet Rana को बोलते कि आ जाओ, वड़ा पाव भी खिलाता हूँ और साथ में हनुमान चालीसा भी पढ़ लेना, या पहले हनुमान चालीसा पढ़ लेना फिर बाद बड़ा पाव और चाय पी लेना। एक बड़ी बात, इससे क्या होता कि जो तमाम विपक्ष ये कहने में लगी हुई है, भारतीय जनता पार्टी, Raj Thackeray जी, Navneet Rana जी, ये तमाम लोग बोल रहे हैं ना कि हनुमान चालीसा से इनको डर लगता है। आपके पास मौका था उद्धव जी, मौका था महाराष्ट्र सरकार को कि हम हनुमान चालीसा खिलाफत नहीं है। आप बोलते कि Raj Thackeray के कार्यकर्ता, बीजेपी के कार्यकर्ता, Navneet Rana कार्यकर्ता, आप सभी लोग आइए और मेरे घर के बाहर क्यों, घर के अंदर हनुमान चालीसा पढ़िए।
लेकिन क्यों ऐसा
एक मिनट, एक मिनट, पढ़ लीजिए हनुमान चालीसा और वड़ा पाव और चाय पीजिए और घर चले जाइए। इससे क्या होता है, एक मैसेज दाता कि हम वही हिंदुत्व के वोट वाले हैं, हम वही हिंदुत्व को चला रहे हैं। लेकिन क्या किया जा रहा है, जेल में डाला जा रहा है।
लेकिन ऐसा क्यों लगता है Tiwari Bhaiya, आखिरकार जो हमेशा से हिंदुत्व की इतनी बड़ी पार्टी रही, शिवसेना को कहा जाता था, बाला साहब ठाकरे हों, हमेशा से हिंदुत्व हृदय सम्राट कहे गए, क्या वजह है कि आज शिवसेना हनुमान चालीसा से चिढ़ रही है?
देखिए, पूजनीय बाला साहब ठाकरे जी ने जितना हिंदुत्व के लिए काम किया महाराष्ट्र में, उसको एक एक ऐसे ऐसे कदम उठा के, ऐसे ऐसे फैसले लेके उद्धव जी लगातार उनके सिद्धांतों को डेंट कर रहे हैं, चोट पहुँचा रहे हैं। सिंपल सा फंडा था, कहीं पे भी कोई Navneet Rana ने देश के खिलाफत ऐसा कुछ भी नहीं कहा है, कहीं पे भी महाराष्ट्र को उसने चोट नहीं पहुँचाया है, या उसने कहीं पे भी महाराष्ट्र अस्मिता पे चोट नहीं पहुँचाया है। वो बार बार दुहाती दुहाई दे रही है पूजनीय बाला साहब ठाकरे के सिद्धांतों का, लेकिन सजा दी जा रही है। सजा इसलिए दिया रही, खुंदस है, अंदर में किसको जेल में डालना है, इसलिए ऐसे ऐसे कदम उठाए जा रहे हैं। आपने देखा ना अभी कि Raj Thackeray जी ने सिर्फ़ एक तलवार उठा ली थी, आर्म्स एक्ट लग गया था उनके ऊपर में। जबकि अस्मिता की बात होती है महाराष्ट्र में, ऐसे कितने सारे मराठी नेता अपने अपने रैली में उनको रिप्रेजेंट करते हैं तलवार, और रिप्रेजेंट करना, उसमें कहीं किसी के ऊपर में चलाना, मारना, छलाना, ऐसे वैसे कुछ भी नहीं, एक रिप्रेजेंट देना है, उसके बाद कार्यकर्ता रख देते हैं। ये सिंपल सा एक प्रोसीजर होता है, लेकिन उस पर एफआईआर हो जाता है। खुंदस निकाला जा रहा है कि ईडी सेंट्रल गवर्नमेंट की है, ईडी कार्रवाई कर रही है, ईडी सचमुच कार्रवाई कर रही है, तो क्या करें, क्या करें? तो भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के खिलाफ कोई सबूत नहीं मिल रहा है, देवेंद्र फडणवीस के खिलाफ कोई सबूत नहीं मिल रहा है, तो क्या किया जा रहा है? इसलिए कि इस तरह के कदम निकाल के सुकून मिले, कुछ तो हमने कदम उठा लिए, आपने कदम नहीं उठाया उद्धव जी, आपने बकायदा अपने ही पार्टी के विचारधारा को डेंट कर रहे हैं और उन तमाम लोगों को संदेश दे रहे हैं कि हाँ, जो भारतीय जनता पार्टी कह रही है, जो एमएमएस कह रही है, जो Navneet Rana कह रही है कि आप सिद्धांतों से सचमुच भटक गए हैं। और यही फैसले ये कहते हैं कि आपको सिद्धांत से भटकना जो कहा जा रहा है वो बिल्कुल सही है। अब जो एक मिनट पत्रकार महोदय,
Tiwari भैया एक सवाल ले लीजिए, किरीट सोमैया पर हमला किया जाता है, बीजेपी के नेता हैं इतने बड़े, क्या जो अगर हम बात करें Navneet Rana से मिल, मिलना इतना गुनाह हो गया?
अब देखिए, Navneet Rana से मिलने गए थे किरीट सोमैया जी, उनके ऊपर में जो हमला हुआ, मोहित कंबोज जी, महाराष्ट्र भाजपा के युवा नेता, उनकी गाड़ी के शीशे से तोड़ दिए जाते हैं। कहीं लोकतंत्र पे कोई हमला नहीं होता है, लोकतंत्र का पिलर नहीं हिल रहा है, संविधान खतरे में नहीं आ रहा है। लेकिन यही चीजें मध्य प्रदेश में होता, यही चीजें उत्तर प्रदेश में होता, यही चीजें हरियाणा में होता, मणिपुर में होता, तो लोकतंत्र खतरे में आता, संविधान खत्म होता हुआ नजर आता। नरेंद्र मोदी दुरुपयोग कर रहे हैं, सत्ता का अहंकार हो चुका है, ऐसे ऐसे शब्दों का इस्तेमाल किया जाता। डिक्शनरी से ढूंढे जाते हैं ऐसे शब्द कि ढूंढो जो नरेंद्र मोदी को चोट पहुंचा सके। अब बताइए कि Navneet Rana के कितना भी बयान उठा लीजिए आप, कहीं पे भी उसने किसी भी जाति धर्म को या उद्धव जी को पर्सनल अटैक नहीं किया है, या महाराष्ट्र जैसे पावन धरती पे किसी ने कोई सवाल नहीं उठाया है। उसने सवाल उठाया है, किसानों की बात आप नहीं करते उद्धव जी, आप बेरोजगारी की बात नहीं करते हैं उद्धव जी।
हनुमान चालीसा फिर कैसे पहुँच गई? हनुमान चालीसा पढ़ने तो पहुँच ही गई ना वो।
हनुमान चालीसा में बोला कि आप हनुमान चालीसा से आप डरते हैं, क्योंकि देखा होगा आपने शिवसेना के ऑफिस के सामने में Raj Thackeray जी के कार्यकर्ता लाउड स्पीकर लगा के जा रहे थे, उनको एफआईआर कर लिया गया।
आ क्या क्या दिक्कत है? इस हिंदुस्तान में हनुमान चालीसा पढ़ना गुनाह है क्या? और आप संदेश देना चाहते हैं कि हम उन चिलगोजों का, हम उन पनौतियों का साथ देंगे? कहीं पे हनुमान चालीसा से आपको डरना नहीं चाहिए। आपको तो ऐसे ऐसे काम करने चाहिए कि उनको जवाब दिया जा सके।
लेकिन शिवसेना के नेताओं का कहना है कि बीजेपी राष्ट्रपति शासन लगाना चाहती है महाराष्ट्र में, इसलिए Navneet Rana का इस्तेमाल कर रही है।
अब देखिए, बीजेपी क्या, शिवसेना क्या क्या कहती है? शिवसेना कहती है कि ईडी कुत्ता है, नरेंद्र मोदी के ऑफिस के कार्यकर्ता ईडी में बैठते हैं, सीबीआई के गलत इस्तेमाल कर रही है, जानबूझ के परेशान कर रही है, एनआईए से जबरदस्ती हमारे सरकार को हिला रही है, ऐसे ऐसे शब्द कहा गया था। एक एक करके मैं इसका पोल खोलना चाहता हूं। जब वाजे को उठाया था, सचिन वाजे को, तो संजय राउत जी बोलते हैं एनआईए गलत इस्तेमाल हो रहा है। कोर्ट के क्या कहा कि बिल्कुल सचिन वाजे ने षड्यंत्र रचा था। संजय राउत जी कहते हैं कि ईडी का गलत इस्तेमाल हो रहा है। बाद में स्वीकार किया कि हां, मैं लेन देन में हमारा परिवार शामिल था, चुपके से पैसा देके ईडी से पिंड छुड़ा लिया, लेकिन अभी भी ईडी ने पिंड नहीं छोड़ा है। फिर बोलते हैं कि सीबीआई जानबूझ के परेशान कर रही है और सीबीआई अनिल देशमुख जी को लगातार उनसे क्वेश्चन पे क्वेश्चन पूछी जा रही है कि सौ करोड़ की उगाही कैसे किए थे। आपने कहीं पे भी शिवसेना ने ईडी, एनआईए और सीबीआई को जाके कोर्ट में घसीटा कि जानबूझ के हमें परेशान कर रही है या मनगढ़ंत कहानी कह रही है? आपने ऐसा कहीं नहीं किया। आपने बेतुकी बयान दे रहे हैं, जानबूझ के ऐसे बोले जा रहे हैं, लेकिन आपके पास सबूत नहीं है ईडी के खिलाफ, ना सीबीआई खिलाफ, ना एनआईए खिलाफ। भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ ये बोलने के लिए यही कहेंगे कि भारतीय जनता पार्टी देश का माहौल खराब कर रही है, महाराष्ट्र में राष्ट्रपति शासन लागू कर रही है, कुछ भी बोल देंगे आप।
लेकिन Tiwari Bhaiya, सबसे बड़ी बात यह है, जो शिवसैनिक है उनका कहने का ये तात्पर्य है कि हम Navneet Rana को महाप्रसाद खिलाना चाहते हैं। क्या है महाप्रसाद?
महाप्रसाद यही तो था, यही तो था। आज सोचिए कोर्ट से कितना बड़ा झटका मिला शिवसेना को कि पुलिस रिमांड मांगा जा रहा था Navneet Rana उनके पति देव के लिए। कोर्ट ने बोला ऐसा कुछ भी नहीं है, न्यायिक हिरासत में भेजो भायखला जेल में। ये सबसे बड़ा झटका है। बताओ, न्यायिक हिरासत मतलब रिमांड मांगा जा रहा था, क्या जानना चाहते थे उससे?
महाप्रसाद खिलाना चाहते हैं।
हाँ, मतलब क्या यही दिखाना चाहते थे ना कि हम सत्ता में हैं। क्यों भूल जाती है सत कि Uddhav Thackeray जी कि आपकी सरकार सिर्फ पांच सालों के लिए है। आपका रिमोट कंट्रोल जो है वो जनता जनार्दन के सामने है, जो महाराष्ट्र की है। अब वो आपको महा आपको नहीं कुछ किया था, वो उनको सपोर्ट किया था, भारतीय जनता पार्टी और शिवसेना को। लेकिन आपने क्या किया?
आपने क्या किया? आपने पीठ में खंजर घोप के इस तरह के फैसले लिए हैं। लेकिन याद रहे, महाराष्ट्र की जनता देख रही है और जो Navneet Rana के साथ हुआ है, जिस स्टेट, जिस जिस जगह को रिप्रेजेंट करती है, लगभग 20 लाख लोग रिप्रेजेंट करते हैं अमरावती को। और उसके एक प्रतिनिधि के साथ इस तरह का व्यवहार करना बेहद दुर्भाग्यपूर्ण है। और इंतजार कीजिए, महाराष्ट्र की जनता जनार्दन बीएमसी के चुनाव में करारा जवाब देगी।